आप सभी का स्वी की ओनलाइन क्लासिज में स्वागत है आज में क्लास सेवंथ सब्जेक्ट संस्क्रिट में लेशन थर्ड स्वाव लंबनम पार्ट के अभ्यास पर्षनों पर चर्चा करेंगे तो आएए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन है उच्चारण केजिए जैसे 20, 20, 22, 22, 24, 24, 25, 25, 28, 29, 30, 30, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 34, 34, 35, 38, 39, 39, 49, 44, 45, 40 NJ निट्रेक्ट लिकेक्ट लिक्ते पर्षनों के ऊतराण निखो पहला है पर्षनों के लिकल akan case नख के किसितंसमें परसनाम लहीं लेखें पर्षनाल्यारान उत्राणी लिखते हैं लिचने लिखें पर्षनों के उतर लिखो पहला है कस्या बवने सरविदानी सुक साधनानी आसने किसके बवन में सभी परकार की सुक के साधन थे किसके थे तो आएगा सिरी कंठ से सिरी कंठ से कस्या जाएगा दिखाई देर आपको स्क्रिपिक तो कस्या बवने सरविदानी सुक साधनानी आसने उसके वाद है कर्षे ग्रे कूअबी बड़्दे नास्ति निल्ग किसके घर में कोई भी नोकर नहीं है तो क egalicy शीर्इक क्रिश्न मूँर्दी कृष्न YOU डे ग्रे कूअपी बड़्दे नास्तिय अब शीरिकण स से अतीत कि एकरोने शीरिकण का आतित्य है यानि अतित्य सिद्कार किस ने किया तो इसका होगा श्रीकंट से आतित्य हम के एक रोन है वो आएगा श्रीकंट से आतित्य हम के कि जिए आएगा तस्य माता पिताचे एक औरवन सरवदा कुत्र सुखं मुत्री की गषर कब गया मैं इसका इसका अंसरो होगा श्रीकंट है प्राइन नौ वादने किर्शनमूर्दे ग्रहम एगचत कृत्य करमकराशन्ति क्रिशनमूर्थ के कितने नौकर है कितने हैे तो किर्ष्ण मूर्दे है अस्टौ करमकरा संती उसके बाद में question number second third number question चित्राणी गनेत्वात देव संख्यावाचिक सब्द लिखता है यह आपके screen में चित्र दिखाई दे रहे हैं एक, डो, तीन, चार, पांट, चाह, एक नर्च में, चाह, चाह, कि तीनर छाह तिया अठारा, अठारा हैं, अठारा को सुछ के तुम बोलते हैं, अश्टा दस है, अब गट सब्द है, ये गड़े हैं, गटानी न पुस्कों के लिएंग सब्द है इसलिए गटानी आएगा तो 80 दस है गटानी अठारा है गडे अब यह आमका चित्र है तो यह है एक विस्ति आमराणी एक विस्ति आमराणी उसके बाद भी यह आपको गेंदे दिखाई दे पंद्रह हैं पंच दस है पंच दस है कंदू कानी यह आपकी स्क्रीन पर मुंबतियां है मुंबतियां को बोलते हैं सिक्त वर्ति कानी यह मुंबतियां है एक लण में बारा है बारा की तीन बारा दिया चतिस को स्क्रीन बोलते हैं शट त्रिस्त है यह चतिस सिक्त वर्ति कानी उसके बाद में यह पत्ते हैं पत्ते हैं यह पत्ते हैं त्रेस्त पत्त्त पत्त्त पत्त रानी means उसके बाद प्रशन 4 था मनझूसा अंका नाम क्रिते पत्तानी लिखता है य compressnut में जो अंक दिये गें पत्त्त को चिन्या करो ज毛ली संक्या दे रकिया इन में से हमने सब्स चुड़के लिखने है, जैसे अठाईस को सर्सक्रित में क्या बोलते हैं, अस्ता वििश्थी, तीस को क्या बोलते हैं, त्रिस्थилась यानि छताईस को, शप्त विश्थी, यानि 31 को 31 तरिष्ट है यानी 31 एक तरिष्ट है 28 अश्टा विस्ति ही 30 तरिष्ट है 27 सब्त विस्ति 31 एक तरिष्ट है उसके बाद में है 24 24 को संस्किन में बोलते हैं 44 फिर है 40 40 को बोलते है चत्वारिस थै चत्वारिस चालिस और 50 vib अब चित्र द्रष्टवा मांजूसाथ पदानी चय प्रियुजय वाक्या निकते यानि चित्र दे कर मांजूसा में दिएगे सब्सक्राइब जोत रहायक, कुरुतायक करते हैं, खनन करें, खनन करें और रोपेंती रोगते हैं, तो इन शब्दों के दार पर हमने इन वाक्यों का निर्मान करना है, जैसे अगर वाक्य करता एक वचन में हैं, तो हमें एक वचन का प्रियोग करते हुए वाक्य का निर्मान करना है, जैसे इसके एसे पहले चितर के एक ही है यह है, तो ऐसे जह कहकर, क्छेत्रम करस्टी जह किशान, खेथ, जो तरहा है अब दूसरे चितर में देखो, दो मजदूर है, तो दो मजदूरों के लिए गारें, इसके बादे खननकार्यम पूरता है दातुरू करता दो हैं तो किरिया भी द्वी बचल की आएगी तो कुरूत है एतव कृषकवू खनन कार्यम कुरूत है उसके बाद में तीसरा तीसरे में दो से ज़्यादा मजदूर है तो मतलब बवचल में आएगा तो बवचल के लिए एते ये सब कृषका किसान दान्यम र दोब रहे हैं उसके बाद में समय है अदो लिखीता नाम समय वाचकम वाचका नाम अंगा नाम पदेशू लिखता है नीचे लिखे समय वाचक सब्दों को संस्क्रित में लिखना है जैसे पहले में साड़े दस दिया है साड़े दस आदा को बोलते हैं सार्दम सार्दम द् वादनम यहाँ पर इसने रोंग लिखिया है दौदस नहीं आएगо सारदभ सारदभ दस वादनम होगा इसने सारदभ दौदस वादनम दे रखा है यह थोड़ा रौंग है बुक मेंमी общем प्रिंटिंग है सार्दस कोभनता है सारदभ ध्वी वाधना nenhum 11 को संस्किते में जोते हैं एक-डस आगे वाधना एक-क अदस वाधना साड़े चार को सारधम चतुर वाधना सारधम चतुर वाधना पिरा एक बज़ कर तीस मिनद यानि डेट बजा तो सारधम एक वाधना उसके दर पांच वजे को पंच वादनम और साड़े तीन सारदम त्री वादनम यानि साड़े तीन वजे और उसके दर नव वादनम फिर साड़े बारा तो यह हगा सारदम द्वादस वादनम यह हगा साड़े बारा को सारदम द्वादस वादनम उसके बाद में 8 बजे अस्ट वादनम और साठे साथ को सारदम सब्थ वादनम उसके बाद लाश्ट क्वेश्टन है मनजूसात पदानी चित्वा रिक्स्तानी पुरिदे यानि मनजूसा से पदों को चुनकर रिक्स्तान की पूर्थी करो जिसे शटा दे रखा है, त्रिस्ता है, एक त्रिस्ता है, द्वव, द्वादस है, अश्टा विस्ती जिसे रीत्में बमंती, रीत्में कितनी होती है, तो इसके लिए आएगा शटा, यानि छे रीत्में होती है माशा बवंती मैने होते हैं कितने मैने होते हैं 12 मैने होते हैं 12 कुछ स्कित में बोलेंगे 12 है माशा 12 है बवंती अब एक स्मिने माशे अथा दिवसा संदी एक मैने में कितने दिन होते हैं एक मैने में कभी 30 दिन भी होते हैं मेंम्बी-था यहां कभी तो 30 के लिए क्या होगा एकश्विने मासे समयом मैं最ytt力 258 ट्रीस या या 91 को सब्सक्राइब की सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो बोलेंगे अश्टा विश्टिह ही मेरे मेरे सरीर में कितने हाथ होते हैं तो मेरे सरीर के दो हाथ हैं मम् ऐरने 7 कीशन कर लिएए उसके बाद में ध्यात्म धियान देनी योगे हैं यह बारतिया मेंगों के नाव देरके तो सबी बच्षों ने बारतिया मेंगों के नाम और रितुओं के नाम दे रखे हैं तो देखो पहला मेना है चेत्र फिर विशाख है तो चेत्र और विशाख में कौन सी रितु होती है वसंत रितु होती है दूसरा है जेश्ट है आसाड है जेश्ट और आसाड में ग्रीशम रितु होती है उसके अवद है स्रावन बादरपद है इन दो महिनों में वर्षा रितू होती है और सात्मा जो महिना है आश्विन है कार्थिक है आश्विन और कार्थिक में शर्द रितू होती है शर्द रितू और उसे मार्ग शीशे पोशे मार्ग शीशे और पोशे मार्ग शीशे पोशे तो ये आपको इन बारतिय मेनों के नाम भी लिखने हैं आज के लिए पिरे बचवाज इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम अगले पार्ट पर चर्चा करेंगे धन्यवाद